हेलो फ्रेंड्स मैं रही वर्मा आपका एक पर फिर से स्वागत करता हूं हमारे यूटुब चैनल जिसका नाम है एफ वन टेक सपोर्ट तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला है कि वाटसप के चाट को डिलीट करके कैसे फिर से इसको वापस लाया जाता है यह दोस्तों बहुत यह एक इंपॉर्टेंट चीज इसको आप चानलो और इस वीडियो को देख के आप समझ जाओ कि किस तरीके से आप इस चीज को रियस्टोर वापस कर सकते हो हमने अपना वाटसप ओपन कर लिया और सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस चीज के लिए आपको सबसे पहले तो हमारे सब्सक्राइब बटन को लाल से काला करना होगा और लाइक करना होगा कमेंट करना होगा सेर करना होगा तो चली दोस्तों सबसे पहले हम यहां पर कुछ कॉंटक्स हैं उनके चैट को हम डिलीट करते हैं वन बाई वन और फिर से उसको रिश्ट हमारे प्रोसेस को आप one by one देखते रहें और तो चली हम अपने प्रोसेस को कर रहे हैं और आप इसको देखते रही है ठीक है बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी तो फ्रेंट सबसे पहले आपको फाइल मेनेजर को ओपन कर लेना है जिए दोस्तों फाइल मेनेजर को ओपन कर लेना है उसके बाद आपको अपने इंटेर्णल स्टोरेज में जाके सबसे पहले वहां पर आपको find out करना है WhatsApp चीए WhatsApp को वहां पर आपको find out कर लेना है मैं step by step बता रहा हुआ आप इस से उसके follow करेंगे तो आप 100% सफल होंगे WhatsApp को वहां पर open कर लेना है जो folder आपको वहां पर दिखाए देगा और उसके बाद जब से ही आप वहां पर WhatsApp open करेंगे तो वहां पर जो भी आपका data होता है data storage जो होता है WhatsApp को उस पर click करेंगा और first वाला देख रहे हैं तो हमें यहां पर select करना है जो first वाला जो option होता है उसको select करके rename कर लेना है और जो भी आप नाम देना चाहते हैं उसको दे सकते हैं इसका नाम देते हैं घरक सकते हैं कुछ भी जो आपके मैं किसी के हमें WhatsApp के तरफ और WhatsApp App को आप ओपन यहां पर नहीं करना है सीधे इसके डीटैल में जाना है देखिए किस तरीके डीटैल से एप डीटैल में जाना है और वहां पर हमें सीधा इसका जो अप्लीकेशन का डेटा है उसको simply क्लिक क्लिक कर देना है तो कैसे होता है इस चीज़ को देखिए आप यहाँ पर जो है ओपने के नहीं ही तो चलिए अब सेंपली हम यहाँ पर वाट्ट सब को अब फिर से ओपन करते हैं तो ये देखिए हमें वाटसाप को इंस्टॉल करते हैं उस तरीक से प्रोसेस होगा तो इसको फिलप कीजी मैं भी करता हूं इस चीज़ को कॉंटेक्ट नंबर डालने के बाद आपको मैसेज आएगा उस चीज़ को आपको यहां पर इंटर करना होका बहुत सारे फोन में यह आटोमेटिक भी हो जाता है यानि कि आटोमेटिक वह नंबर को फाइंड आट कर लेते हैं और आयाते हैं अकर नंबर ना आए तो आप वहा करके सिंफिटै रिए स्टोर करना है और यह जो कितना डेटा कितना फास्ट है आपका यह करें एंट करेंगे और फिर से चेया देख सकते हैं रही वरवा नाम आ आगे हैं यह कंफिगर हो रहा है हमारा वाटस अच और इसके बाद तो वह वापस आता है कि यहां पर नेवर अपने अनुसार पर चीज को कर सकता है यह आपके स्टोर जो होता है लेडिक होता है तो यह देखिए हम जिस-जिस कांटेक्ट के डेटा को क्लिर के था यह देखिए से सारा चीज उसी तरीका से वापस आ गया दोस्तो यह बहुत ही अच्छी चीज है इसको आप ट्राइ करें सच में बहुत मजा आए गलती से अगर कुछ भी डिलीट हो जाता है तो इस तरीके से आप करके अपने डेटा को बचा सकते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है हमारे डेटा जब फिर से वापस आता है तो चलिए फिलाल के लिए इ नहीं तब तक के लिए जाहिन वंदे मातरम